जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, अगर आपने Income Tax की रिटर्न भर दी है या भरने वाले हैं तो लगभग लगभग हर असेसी को एक मैसेज और एक मेल आता है ITR भरने के बाद में। उसको देखने के बाद में दोस्तों बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कोई Notice तो नहीं आ गया है। वैसे तो ये Notice ही होता है Income Tax का अंडर सेक्शन 143(1, जिसे कि इंटीमेशन बोलते हैं। एक टेक्स्ट मैसेज आता है दोस्तों जिसके अंदर की लिखा होता है ITR for assessment year 23-24 and PAN, उसके बाद में पैन कार्ड के स्टार्टिंग के तीन अक्षर और लास्ट के दो अक्षर लिखे होंगे, हैज़ बीन प्रोसीड एट सीपीसी, जो कि प्रोसेस हो चुकी है। दोस्तों आप कोई भी Income Tax की रिटर्न भरते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपने भर दिया वो सही है, बिल्कुल उसकी बाद में प्रोसेसिंग होती है जो कि CPC centralise processing system Bengaluru के अंदर होती है। दोस्तों पूरे इंडिया की जो प्रोसेसिंग होती है कंप्यूटराइज बेस पर वो बेंगलुरु के अंदर होती है। तो जो भी प्रोसेसिंग दोस्तों बेंगलोर में होती है, जब वो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाती है तब आपको ऐसा मैसेज भेजा जाता है। उसके बाद में ये लिखते हैं intimation under section 143(1 has been sent to your registered mail ID. तो दोस्तों बहुत सारे लोगों को तो उनकी Income Tax के पोर्टल पर उनका खुद का मेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं होता है, तो मेक श्योर कि आप अपना जो ईमेल आईडी है वो रजिस्टर कर लें, अपडेट कर लें। दो मेल आईडी आप वहाँ पे दे सकते हैं अपनी प्राइमरी और सेकेंडरी, तो दोनों के अंदर आपको वहाँ पे उसको जो है अपडेट कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आपको इंटीमेशन नाम से एक मेल भी आएगी, जैसे लिखा आएगा योर ITR Intimation. दोस्तों तीन तरह से इंटीमेशन आपको आ सकती है और उनके अलग अलग कलर होते हैं। अगर आपको ब्लू कलर के अंदर आया है your return for assessment year 23-24 has been process, processed, there is no payment due, इसका मतलब है दोस्तों आपकी जान बच गई है, आपने जो भी रिटर्न Income Tax Department को बताई थी वो उन्होंने मान ली है। अगर इसके अलावा आपको दोस्तों ग्रीन कलर के अंदर कोई ऐसा आता है your ITR for the assessment year 23-24 has been process and you have a refund, आपने कोई रिफंड मांगा था दोस्तों, आपका टीडीएस या सेल्फ असेसमेंट टैक्स ज़्यादा था तो आपको कुछ पैसा वापस आएगा, विद इंटरेस्ट आएगा, तो वो ग्रीन कलर के आ-, अंदर आएगा। और तीसरा इंटीमेशन जो आता है दोस्तों बहुत खतरनाक होता है, भगवान ना करे आपको वो इंटीमेशन आए, वो रेड कलर के अंदर आएगा और उसके अंदर लिखा आएगा your ITR has been process and you have a demand. तो डिमांड का मतलब क्या था कि आपने या तो टीडीएस ज़्यादा क्लेम कर लिया या आपने टैक्स कम भर दिया या आपने कोई डिडक्शंस फेक ले ली थी, तो इस तरह से आपको वहाँ पे आएगा। तो अगर आपका you don't have any demand, अगर ऐसा आता है you don't have to pay anything, you don't there is no payment due, या आता है यू हैव ए रिफंड, तो इस केस में दोस्तों आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई भी पेमेंट नहीं करनी है, तो बिल्कुल टेंशन फ्री हो गया, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगर यू हैव ए रिफंड आया है तो आपका वो रिफंड है बहुत ही जल्द आपके खाते में आ जाएगा, जितना लेट आएगा विद इंटरेस्ट आएगा। तीसरी कैटेगरी में यू हैव ए डिमांड आता है दोस्तों अगर, तो मेक श्योर आपको वहाँ पे ध्यान देना है कि क्या आया है। दोस्तों मैं आपको ITR Intimation अभी दिखा देता हूँ स्क्रीन पर आने के बाद में। तो जैसे ही आप अपनी मेल को ओपन करेंगे दोस्तों तो योर ITR Intimation इस तरह की एक मेल आएगी, इसको आपको क्लिक कर देना है। तो ये देखिए मैंने आपको बताया था तीन कलर होते हैं आपका, एक तो ये ब्लू कलर होगा, एक ग्रीन कलर होगा, एक रेड कलर होगा। ब्लू कलर है तो इसका मतलब है there is no payment due, यहाँ पे आपका नाम, पैन नंबर आ जाएगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगा। इसके बाद में जैसे दोस्तों हम नीचे आएंगे, नीचे की तरफ आएंगे तो आपको इस तरह का एक पीडीएफ अटैचमेंट दिखाई देगा। इस अटैचमेंट के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपसे पासवर्ड मांग लिया जाएगा। ये पासवर्ड क्या होगा आपका, 10 अक्षर का तो आपका पैन नंबर होगा छोटे अक्षर में, बाद में डेट ऑफ बर्थ आपकी D D M M Y Y Y Y. तो दोस्तों 10 और 8 18 अक्षर का आपका पैन कार्ड होगा। जैसे ही आप यहाँ पे डाल देंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपकी ये जो पीडीएफ है ओपन हो जाएगी। ये देखिए 6 पेजेस की है दोस्तों। कई बार इंटीमेशन आपका काफ़ी बड़ा भी होता है जहाँ पे डिमांड या कोई रिफंड होता है। तो जैसे ही हम इसको जूम करके दिखाते हैं आपको कि क्या इसमें लिखा जाता है, कैसे ये होता है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा एक हिंदी में भी आएगा और ये इंग्लिश में भी आएगा। स्टार्टिंग में हिंदी में दिखाया जा रहा है और आप नीचे अगर आते हैं 3 पेजेस के बाद में, ये देखिए 1 2 3 पेजेस आगे, इसके बाद में intimation अंडर सेक्शन 143(1), ये देखिए इंग्लिश में आ गया है। यहाँ पे आपका नाम और एड्रेस वगैरह, मोबाइल नंबर वगैरह सब आ गया है, पैन नंबर, एक्नॉलेजमेंट नंबर आ गया है। इसके बाद में दोस्तों ये आया है your return has been processed and no payment due. इसके बाद में कब रिटर्न भरी थी, क्या ड्यू डेट थी, क्या ओरिजिनल डेट थी। इसके बाद में रिटर्न डिटेल्स, दोस्तों आपको यहाँ पे दो कॉलम मिलेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, as provided by tax payer, as computed by 143(1। आपने क्या डिटेल दी थी और हमने क्या डिटेल मानी है। कई बार क्या होता है दोस्तों, आपने यहाँ पे कोई income दे दी लेकिन डिपार्टमेंट ने उस income, आपने कोई income नहीं दी लेकिन डिपार्टमेंट ने income मान ली, आपने कोई छूट ले ली यहाँ पे लेकिन डिपार्टमेंट कोई छूट नहीं मानता है, तब जाके आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अब ये देखिए हमने 4,15,000 रुपये income बताई थी, लेकिन हमारा जो प्रोसेसिंग हुई वहाँ पे भी 4,15,000 income इन्होंने मानी थी। इसके बाद में चार बारह पाँच सौ हमारी बिजनेस एंड प्रोफेशन की income थी, उन्होंने भी इतनी मानी थी। इसके बाद इतना टैक्स हमारा यहाँ बनता था। अगर दोनों के दोनों कॉलम आपके दोस्तों सेम के सेम जा रहे हैं देखिए, तो बहुत ही आपके लिए संतुष्टि वाली बात है, टेंशन फ्री वाली बात है। ये देखिए सारे के सारे सेम है। कई बार क्या होगा, आपकी डिडक्शन आपने यहाँ पे 10,000 ले रखी है, यहाँ पे आपको दे नहीं रखी है। कई बार आपने टीडीएस वगैरह का क्लेम लेना है दोस्तों, तो यहाँ पे आपने ज़्यादा ले रखा है लेकिन यहाँ पे नहीं दे रखा है, तो ये बिल्कुल सेम आ रहा है, सेम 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 आएगा दोस्तों, जीरो का जीरो हो जाएगा। इसके बाद में आपका अगर यहाँ पे टीडीएस टैक्स, अब एडवांस टैक्स वगैरह बनता था, अगर आपने यहाँ पे हज़ार रुपये का advance tax self assessment tax भर दिया था, अगर चालान नहीं भरा था, फेक डिडक्शन फेक चालान डाल दिया था, तो यहाँ पे आपका हज़ार आएगा लेकिन यहाँ पे जीरो आएगा। इस तरह से ना तो आपका कोई टैक्स बनता है ना आपका कोई रिफंड बनता है। तो ये इंटीमेशन आप इस तरह से पढ़ सकते हैं 143(1। अगर आपका रिफंड का केस होता दोस्तों, तो यहाँ पे रिफंड मान लो आपने हज़ार रुपये मांगा, तो यहाँ पे आपको एक हज़ार पचास रुपये अगर मिल रहा है तो पचास रुपये एक्स्ट्रा मिलेगा आपको, वो आपका इंटरेस्ट होगा, वो अगले साल की income फ्रॉम अदर सोर्स के अंदर जुड़ जाएगा। तो इस तरह से आप अपना जो इंटीमेशन है पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप ये ना समझे कि आपने अपनी रिटर्न भर दी तो आपकी तरफ से टेंशन आप फ्री हो गए। डिपार्टमेंट दोस्तों ais और tis नाम के जो दो फॉर्म थे, छब्बीस एस था दोस्तों जो एनुअल टैक्स स्टेटमेंट हो गया उसका नाम बदल करके, उसके अंदर जो भी डेटा बोल रहा था जो कि रिपोर्टिंग ट्रांजैक्शंस जो आपके बोल रहे थे, जो आपने एफडियाँ करवाई थी, ट्रांजैक्शंस कैश डिपॉजिट करवाए थे, जीएसटी में जो भी लेन देन किया था, वो सारा का सारा क्रॉस वेरीफाई किया जाता है। आपको पता होगा इस बार डिपार्टमेंट बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है ITR को प्रोसेस करने में। तो आपकी इस तरह से इंटीमेशन आती है तो इसका मतलब यह होता है कि जो आपने रिटर्न भरी थी डिपार्टमेंट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, स्वीकार कर लिया है, कोई भी कमी नहीं है तो नो पेमेंट ड्यू आ जाएगा। रिफंड मांगा था, रिफंड उन्होंने दे दिया तो यू हैव ए रिफंड आ जाएगा। और आपने कोई गलती कर दी थी दोस्तों, कोई छूट नहीं ले पाए थे या टीडीएस वगैरह या टैक्स वगैरह नहीं भर पाए थे तो यू हैव ए डिमांड आ जाएगा। तो इस तरह से अगर ऐसा मैसेज या ऐसी मेल आपको आती है तो आपको सबसे पहले उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में दोस्तों मैंने बताया था दोनों कॉलम आपके, आपने क्या बताया था और डिपार्टमेंट ने क्या माना है, उन दोनों को कंपेयर करना है। दोनों सेम के सेम हैं तो कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों की ये क्वेरी आ रही थी, सर मुझे मैसेज आया या मुझे मेल आई है, इसका क्या मतलब है। तो इंटीमेशन अंडर सेक्शन 143(1 आता है तो इसका मतलब है डिपार्टमेंट ने आपकी ITR को प्रोसेस कर दिया है, उन्होंने कोई कमी निकाली है, कोई रिफंड बनाया है या कोई भी नो पेमेंट आपकी नहीं बनती है, जो भी केस होगा वो आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा। आशा करता हूँ इंटीमेशन 143(1 आपको समझ आ गया होगा। फिर भी दोस्तों कोई डाउट हो आपका, कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें अभी तक नहीं किया तो, ताकि हमारा भी हौसला बढ़ जाए। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।